Hombale फिल्म्स जो KGF के बाद हर एक कंटेंट पर जी जान लगाकर काम कर रही है, चाहे Salaar हो, Kantara हो या आने वाली Film Bagheera हो, जो भी ला रही है सब डार्क है भाई। पोस्टर से लेकर इनके Teaser Trailer में हर एक सीन डार्कनेस से कूट कूट कर भरा है और आज जो Teaser आया है Bagheera का, उसमें भी डार्कनेस आपको दिखाई देगा। एनीवेज, Film की थीम ही डार्क है तो अपन भी क्या कर सकते हैं। Bagheera का Teaser आया है, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, सबसे पहले बात, जब KGF के बाद कुछ फिल्म्स की अनाउंसमेंट हुई थी लाइक KGF 2, KGF 3, Salaar, Bagheera, तो मुझे पर्सनली लग रहा था कि ये सारी फिल्म्स KGF यूनिवर्स का हिस्सा होंगी, लेकिन मेकर्स की माने तो ना Salaar उसका हिस्सा है ना Bagheera, और Bagheera तो Prashant Neel ने डायरेक्ट भी नहीं की है। It is directed by Suri, लेकिन हाँ स्टोरी जरूर Prashant Neel की लिखी हुई है। तो जो ये Teaser आया है वो इस Film के लीड कैरेक्टर या एक्टर के बर्थडे पर आया है एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग इस एक्टर को मैंने पहली बार देखा है, जिनका नाम श्री मुरली है, बट वो Kannada Industry में रोरिंग स्टार नाम से जाने जाते हैं। एंड अगेन, मैं KGF के पहले यश को भी नहीं जानता था, लेकिन आज हर कोई यश को जानता है, पहचानता है और हर कोई चाहता है कि उन्हें हम और भी किसी Film में बहुत जल्द देखें। Teaser देखने के बाद एक बात तो समझ में आ जाती है कि Movie जो है वो एक ऐसे बंदे पर, स्पेसिफिकली एक Police ऑफिसर पर बेस्ड होगी जो कम्युनिटी में, बाहर लोगों में हिंसा के खिलाफ लड़कर सोसाइटी में जस्टिस लाना चाहता है। बट Police की वर्दी में जस्टिस किसी को देना, वो भी ईमानदार रहकर, ऐसा इंडिया में होना कितना इम्पॉसिबल है वो तो हम लोग हर एक Movie में देखते आ ही रहे हैं। तो ये जो Police वाला है वो अलग रूप लेकर बन जाएगा एक अंडरकवर असासिन, मुंह पे कपड़ा लगाकर थोड़ा सा हुलिया चेंज करके और लोगों को इंसाफ दिलाएगा। वैसे आपको शहंशाह Film याद है अमिताभ बच्चन सर की? उसकी भी स्टोरी कुछ ऐसी की ही थी ना। अमिताभ बच्चन पहले Police ऑफिसर रहते हैं, लेकिन रूप बदलकर रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप लगते हैं, नाम है शहंशाह, ऐसा कुछ बोलकर वो जस्टिस दिलाते थे। वैसे ही कुछ स्टोरी टेलिंग इधर भी है, हंड्रेड परसेंट ना सही पर बीस तीस परसेंट स्टोरी तो सेम ही लग रही है। बाकी तो Movie देखने के बाद ही पता चलेगा या एटलीस्ट Trailer देखने के बाद। और वैसे भी इस पूरे Teaser में Bagheera इस एक वर्ड के अलावा कोई भी डायलॉग नहीं है, जो कि अच्छी बात है। Salaar का Teaser जब आया था तब उसमें भी उन्होंने सिंपल इंग्लिश में सबके लिए Teaser कट किया था और यहां भी लैंग्वेज का किस्सा ही खत्म कर दिया। एक teaser, no dialogues, only presentation, only music, BGM and action. And action से लग रहा है कि इसको भी ए रेटिंग मिलने वाली है। लड़की को जलते हुए दिखाना, घूमते हुए पंखे से खून के छींटे ऐसे उड़ रहे हैं, वो मुंह के आर पार तलवार घुसेड़ देना, so it's quite A rated stuff. बाकी म्यूजिक अच्छा था, एकदम भी अच्छा नहीं कह सकते, I mean good है। अब ये मॉडर्न शहंशाह है या इसमें ओरिजिनल स्टोरी है, इसका भी पता Movie देखने के बाद ही पता चलेगा। फिलहाल Teaser में रिलीज डेट या उसके बारे में कुछ भी बताया नहीं गया है, बट कुछ रिपोर्ट्स की माने तो ये छब्बीस जनवरी को रिलीज हो सकती है। बाकी अगर आपने Teaser देखा है तो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताना। मिलता है अगले वीडियो में, बाय।